बच्चों, आज हम सुनेंगे बिल्ली और बंदर की कहानी। तो एक बार एक गांव में दो बिल्लियां रहती थीं। वो आपस में बहुत प्यार से रहती थीं। उन्हें जो कुछ मिलता था उसे आपस में बांटकर खाया करती थीं। एक दिन उन्हें एक रोटी मिली। उसे बराबर बराबर बांटते समय उनमें झगड़ा हो गया। एक बिल्ली को अपनी रोटी का टुकड़ा दूसरी बिल्ली के रोटी के टुकड़े से छोटा लगा, परंतु दूसरी बिल्ली को अपनी रोटी का टुकड़ा बड़ा ही नहीं लगा। अब क्या कर सकते हैं? तो जब दोनों बिल्लियां किसी समझौते पर नहीं पहुंच पाईं, तो दोनों बिल्लियां एक बंदर के पास गईं। उन्होंने बंदर को सारी बात बताई और उससे न्याय करने के लिए कहा। सारी बात सुनकर बंदर एक तराजू लेकर आया और दोनों टुकड़े एक-एक पलड़े में रख दिए। तौलते समय जो पलड़ा भारी हुआ, उस वाली तरफ से उसने थोड़ी सी रोटी तोड़कर अपने मुंह में डाल ली। अब दूसरी तरफ का पलड़ा भारी हो गया तो बंदर ने उस तरफ से रोटी तोड़कर अपने मुंह में डाल ली। इस तरह बंदर कभी इस तरफ से तो कभी उस तरफ से रोटी ज्यादा होने का कहकर रोटी तोड़कर अपने मुंह में डाल लेता। दोनों बिल्लियां चुपचाप बंदर के फैसले का इंतजार करती रहीं। परंतु जब बिल्लियों ने देखा कि रोटी के दोनों टुकड़े बहुत छोटे-छोटे रह गए तो वो बंदर से बोली कि
आप चिंता न करें, हम अपने आप बंटवारा कर लेंगी।
इस पर बंदर बोला, जैसा आप ठीक समझो, परंतु मुझे भी अपनी मेहनत की मजदूरी मिलनी चाहिए। इतना कहकर बंदर ने बाकी बचे हुए रोटी के दोनों टुकड़े अपने मुंह में भर लिए और बिल्लियों को वहां से भगा दिया। दोनों बिल्लियों को अपनी गलती का बहुत दुख हुआ और उन्हें समझ आ गया कि आपस की फूट बहुत बुरी होती है और दूसरे इसका फायदा उठा सकते हैं। तो बच्चों, इस कहानी से ये सीख मिलती है कि कभी भी लालच नहीं करना चाहिए और आपस में झगड़कर रिश्ते में फूट नहीं डालनी चाहिए, क्योंकि जब भी हम आपस में लड़ते हैं तो कोई बाहरी व्यक्ति उसका फायदा उठा जाता है। इसलिए एकता की शक्ति को पहचानें और मिलकर रहें।
ये कहानी है शहर के बाहर एक घने जंगल की। जंगल का राजा शेर अपनी गुफा में आराम से सो रहा था। तभी एक चूहा कहीं से आकर शेर के ऊपर कूदने लगा, जिससे शेर की नींद टूट गई। शेर को चूहे पर इतनी जोर से गुस्सा आया कि शेर ने चूहे को अपने पंजों में जकड़ लिया और गुर्राते हुए बोला, तूने मेरी नींद खराब की, अब मैं तुझे मार डालूंगा। चूहा बहुत डर गया और कांपते हुए शेर से बोला, हे शेर राजा, मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई, मुझे माफ कर दीजिए। अगर आप मुझे जाने देंगे तो आपका बहुत उपकार होगा और आपके इस उपकार को मैं वक्त आने पर ज़रूर चुका दूंगा। यह सुनकर शेर को चूहे पर दया आ गई और उसे जाने दिया। पर शेर मन ही मन हंसा और सोचने लगा, भला ये छोटा सा चूहा मेरा उपकार क्या चुकाएगा। समय बीतता गया और एक दिन हमेशा की तरह शेर शिकार की तलाश में जंगल में घूम रहा था कि अचानक से एक शिकारी ने शेर को चालाकी से अपने जाल में फंसा लिया। शेर सहायता के लिए जोर जोर से दहाड़ने लगा। तभी शेर की दहाड़ चूहे ने सुनी और वो दौड़ता हुआ शेर के पास आया। शेर को जाल में फंसा देखकर चूहे ने तुरंत अपने नुकीले दांतों से शिकारी का जाल काट दिया और शेर को आजाद कर दिया। शेर ने चूहे का बहुत धन्यवाद किया। उस दिन से शेर को समझ आया कि किसी भी प्राणी की काबिलियत उसके भारी रूप से नहीं लगानी चाहिए और कभी छोटे बड़े का भेदभाव नहीं करना चाहिए। हमेशा सबकी मदद करनी चाहिए, क्योंकि जो दूसरों की मदद करता है उसकी भी सब मदद करते हैं।